हेलो दोस्तों, मैं रोहित आपका मेरे चैनल Vidhi Doctor में हार्दिक स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आपको पता है किसी भी एक्ट को बनाने से पहले उसके पीछे एक मकसद छुपा हुआ होता है, एक ऑब्जेक्ट छुपा होता है, एक पर्पस होता है कि इसको किसके लिए बनाया जा रहा है। वो सब पर्पस एक preamble में लिखा हुआ होता है। तो दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में preamble of the constitution of India की बात करने जा रहा हूँ। जो वर्ड preamble है ये लैटिन मैक्सिम प्रियम्बुलस से आया है, जिसका मतलब है वॉकिंग बिफोर। मतलब यह उस एक्ट को बनाने से पहले ही उस एक्ट के बारे में बता देता है कि हम इसको क्यों बनाने जा रहे हैं, किसके बेनिफिट के लिए बनाने जा रहे हैं और इसका ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा, किसको ये बेनिफिटेड होगा, किसके लिए नहीं होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं के एम मुंशी जो ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर भी थे, उन्होंने इसको एक जन्म कुंडली होरोस्कोप से तुलना करी है। जैसे जन्म के समय बच्चे की कुंडली बनाई जाती है, उसी प्रकार preamble जो प्रस्तावना है हमारे संविधान की, यह एक जन्म कुंडली के जैसे है। नेक्स्ट हम बात करते हैं ठाकुर दास भार्गव जो फेमस इंडियन पॉलिटिशियन रहे हैं, इन्होंने संविधान की प्रस्तावना को आत्मा कहा है। Preamble is the soul of the constitution. जैसे एक व्यक्ति आत्मा के बिना मृत समान है, वैसे ही हमारा constitution of India without preamble मरे हुए के समान माना गया है। नानी पालकीवाला जो फेमस इंडियन जूरिस्ट हुए हैं, उन्होंने इसकी तुलना आइडेंटिटी कार्ड के जैसे कही है कि preamble of the constitution is the identity card. जैसे बचपन में और स्कूल्स कॉलेजेस में हमारा एक आइडेंटिटी कार्ड होता है जिसमें हमारा नाम लिखा हुआ होता है, हम कहाँ के रहने वाले हैं, अपने घर का एड्रेस लिखा हुआ होता है। उसी तरीके से preamble में ये सब कुछ लिखा हुआ है कि किसके लिए बनाई गई है, इसके ऑब्जेक्टिव क्या रहेगा। तो I hope आपको ये समझ आ गया होगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि preamble ड्राफ्ट किसने किया था। तो preamble drafted by Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru जो भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी रहे बाद में, उन्होंने preamble को ड्राफ्ट किया और उस ड्राफ्ट का नाम था ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन। ये बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। इस ड्राफ्ट का नाम था ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन, जो 13 दिसंबर 1946 को पारित किया गया। ये डेट भी ध्यान में रखनी है, बहुत बार इसका एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं preamble. क्या preamble हमारे constitution में पहले से था या कहीं से लिया गया है? हमारे constitution में पहले से preamble नहीं था। सबसे पहले preamble यूएसए के constitution ने अडॉप्ट किया था और वहीं से अपने इंडिया ने किया है। तो ये बात भी ध्यान में रखनी है कि preamble ओरिजिनली इंडिया ने नहीं डाला है, ये यूएसए से अडॉप्टेड है।
नेक्स्ट हम बात करते हैं सोर्स ऑफ द Constitution. हमारे Constitution का सोर्स क्या है, ये Preamble का इम्पोर्टेंस भी बताता है कि Preamble में ही हमारे Constitution का सोर्स लिखा गया है। जहाँ से हमारी Preamble स्टार्ट होती है, आप सबने पढ़ी भी होगी, we the people of India. तो हम भारत के लोग ही हमारे संविधान का सोर्स हैं, क्योंकि संविधान भारत के लोगों के लिए ही बनाया गया था। नेक्स्ट हम बात करते हैं Preamble में दोस्तों फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट 1976 में अमेंडमेंट हुआ था, जिसके द्वारा तीन वर्ड जोड़े गए। यह बात आपको ध्यान रखनी है, ये क्वेश्चन भी बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। वो तीन वर्ड्स थे सोशलिस्ट, सेकुलर एंड इंटीग्रिटी। ये तीन वर्ड्स फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से जोड़े गए, जो मैंने हिंदी में लिख भी रखे हैं, आप नीचे देख सकते हैं। समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष और अखंडता को जोड़ा गया। फिर दोस्तों बहुत बार क्वेश्चंस पूछा जाता है एग्जाम्स में कि इसका मैनर क्या होता है, कि ये किस तरीके से लिखा गया है। तो sovereign socialist secular democratic republic, इसको याद करने का तरीका हम ऐसे कर सकते हैं। सॉवरियन को हिंदी में कहते हैं संप्रभु, तो इसको याद करने का तरीका ये होता है कि संप्रभु होता है वो एक समाजवादी और पंथ निरपेक्ष लोकतांत्रिक गणराज्य की स्थापना करता है। इंग्लिश से तो हम इसमें कंफ्यूजन हो जाते हैं कि जैसे S O V, S O C, exam में ये याद नहीं रहता, लेकिन अगर हम इसको हिंदी में याद रखने की कोशिश करते हैं कि संप्रभु सबसे पहले कौन आएगा, संप्रभु। संप्रभु सबसे पहले किसका निर्माण करेगा, समाज का निर्माण करेगा, that is socialist. And next होता है सोशलिस्ट समाज, कैसा समाज बनाएगा वो, वो समाज बनाएगा धर्मनिरपेक्ष समाज। तो I hope ये आपको समझ आ गया होगा। नेक्स्ट बात करते हैं जो Constitution के इम्पोर्टेंट केस लॉ हैं, इसमें ये चार केस लॉ ही चलते हैं सबसे ज़्यादा। Golaknath versus state of Punjab A I R 1967 supreme court में कहा गया कि Preamble जो है it set out the main objective which the legislation is intended to achieve. जो भी लेजिस्लेशन को अचीव करना है ये उसके ऑब्जेक्टिव्स को सेट ऑफ करता है कि हाँ आपको ये अचीव करना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं in Re Berubari A I R 1960, ये जो इम्पोर्टेंट केस लॉ है बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है। इसमें ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि Preamble Constitution का पार्ट नहीं है, और इसमें हम अमेंडमेंट नहीं कर सकते। और ये जो केस था इसके अंदर बेरूबारी यूनियन 12 का जो हिस्सा था ये डिस्प्यूट में था। ये क्वेश्चन बहुत बार पीएचडी एंट्रेंस एग्जाम्स में पूछा जाता है कि री बेरूबारी का केस तो सभी को पता होता है, लेकिन ये नहीं पता होता कि डिस्प्यूटेड एरिया कौन सा था। बेरूबारी यूनियन 12 ये आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट हम बात करते हैं Keshwananda Bharti versus Union of India. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने जो पीछे वाला ओपिनियन था उसको रिजेक्ट किया है और कहा कि preamble is the part of the constitution of India and it can be amended also. Next हम बात करते हैं एल आई सी ऑफ इंडिया, जो लास्ट केस है इसका 1995 का है। इसमें ये कहा गया कि Preamble को डायरेक्टली हम कोर्ट में एनफोर्सेबल नहीं करा सकते। नेक्स्ट हम बात करते हैं whether preamble can be amended और नॉट. ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी बहुत बार एग्जाम्स में पूछा जाता है कि क्या Preamble को संशोधित किया जा सकता है। Our article 368 of the Constitution of India deals with the amendment. Yes, in Kesavananda Bharati versus Union of India, इस केस में कहा गया कि हाँ इसको अमेंडेड किया जा सकता है, लेकिन बेसिक स्ट्रक्चर को नुकसान नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसी साल जून 2020 में जो UGC NET का पेपर हुआ है उसमें भी आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन पूछा गया है, in which case the Supreme Court held that the preamble does form part of the constitution. तो जैसा कि अपन ने पीछे पढ़ा है तो ये Kesavananda Bharati versus Union of India. Next हम देख सकते हैं ये क्वेश्चन भी एग्जाम से पूछा जाता है कि जन्म कुंडली किसने कहा है, तो के एम मुंशी जी का ये स्टेटमेंट है। तो I hope दोस्तों आपको ये टॉपिक अच्छे से समझ आया होगा। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में अपनी राय मुझे ज़रूर दें। Thank you so much.